मिस्टर इंडिया बॉलीवुड के एक ऐसी फिल्म है जिसको भारत में सभी लोगों ने देखा है और इसी फिल्म का गाना जिन्दगी की यही रीत है सभी को मुश्किल समय में होसला देता है इसी के साथ इस फिल्म का मश्यूर डायलोग गोगेंबो खुश हुआ आज भी लोगों की जुबां पर रहता है मैं इस फिल्म ने ऐसे कई यादगार पल दिये हैं जो लोग आज भी याद करते हैं पर जब इस फिल्म की शूटिंग हो रही थी उस बीच कुछ ऐसा हुआ जि उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर किया जिसमें उन्होंने मिस्टर इंडिया फिल्म के बारे में ऐसी बात बताई जो किसी को नहीं पता थी अनिल कपूर ने पोस्ट शेयर करते हुए बताया कि जब उन्हें मिस्टर इंडिया के गाने जिन्दगी की यही रीथ है कि ट्यून सुनाई गई तो उस समय मेरे दिमाग में इस ट्यून के साथ सिर्फ किशोरदा की आवाजी चल रही थी लेकिन उस समय किशोर कुमार और लश्मी कांच प्यारे लाल साथ काम करना नहीं चाहते थे इस वज़े से किशोरदा के संपत में आने में महीनो लग गए आगया निल कपूर ने बताया कि मैं किशोर कुमार की घर गया और दोनों की बात करवाई इसका परिणाम है यह शानदार मेलोडी जो आज के मुझके समय में भी याद की जा सकती है आज मिस्टर इंडिया को रिलीज हुए पूरे 34 साल हो गए है और यह संदेश आ हम आपको बता दे कि मिस्टर इंडिया फिल्म 25 मई 1987 को रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनिल कपूर के साथ दिवंगत अभिनेत्री श्रीदेवी ने लीड रोल प्ले किया था आपको हमारी स्टोरी कैसी लेगी हमें कमेंट सेक्शन में बताना बिलकुल ना भूले और इसी तरह की बॉलीवड अपडेट से जुड़े हैने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तकि आपसे मिस्टना हो हमारा कोई भी लेटेस्ट अपडेट थैंक्स वर वाचिंग अरपन न्यूज